Hello students, आज हमारी microcontroller and embedded system की 7th class है। हमारा 7th class होने के साथ साथ यहाँ से हमारे यूनिट सेकंड का भी स्टार्ट होता है। यूनिट फर्स्ट के जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन थे मैंने सारे अपनी पिछली वीडियोस में आपको बता दिए हैं। I hope कि आपने अच्छे से नोट्स बना लिए होंगे और आप लोग अच्छे से तैयारी कर रहे होंगे। तो चलिए आज हम स्टार्ट करते हैं अपने यूनिट सेकंड का फर्स्ट क्वेश्चन, जो है हमारा एक्सप्लेन Addressing modes of 8051। मैं Addressing Modes को एक्सप्लेन करने से पहले आपको ऑपकोड और ऑपरेंड के बारे में थोड़ा सा आइडिया देना चाहती हूँ कि ये क्या होता है, because अगर आपको ऑपकोड और ऑपरेंड के बारे में नहीं पता तो Addressing Modes आपको समझ में ही नहीं आएगा। ठीक है, चलिए स्टार्ट करते हैं फिर हम कि ऑपकोड क्या होता है। ऑपकोड ऑपरेशन कोड होते हैं। यह ऑपकोड सारी इन्फॉर्मेशन रखते हैं कि कौन सा ऑपरेशन हमें परफॉर्म करना है इंस्ट्रक्शन का यूज़ करके। ठीक है, तो कहने का मतलब ये है कि इंस्ट्रक्शन का यूज़ करके हमें कौन सा ऑपरेशन परफॉर्म करना है, ये सारी इन्फॉर्मेशन कौन रखता है, ऑपकोड रखते हैं। ऑपकोड हमेशा इंस्ट्रक्शन के लेफ्ट हैंड साइड में होते हैं। ओके फ्रेंड्स, अभी मैं आपको एक एग्जांपल से बिल्कुल क्लियर कर दूंगी कि हमारा एक इंस्ट्रक्शन लिखा होगा कि उसमें कौन सा ऑपकोड है और कौन सा ऑपरेंड है। तो चलिए हम बात करते हैं ऑपरेंड की। तो ऑपरेंड एक डेटा होता है। ये डेटा मेमोरी लोकेशन, रजिस्टर में या एक न्यूमेरिकल डाटा भी हो सकता है। ठीक है, तो क्या होता है ऑपरेंड? एक डेटा होता है जो मेमोरी लोकेशन में हो सकता है या फिर रजिस्टर में या फिर एक न्यूमेरिकल नंबर हो सकता है। ऑपरेंड हमेशा इंस्ट्रक्शन के राइट हैंड साइड में होता है। तो क्या होता है ऑपकोड? ऑपकोड एक ऑपरेशन कोड होता है, सारी इंफॉर्मेशन रखता है कि हमें इंस्ट्रक्शन को देखकर कौन सा ऑपरेशन परफॉर्म करना है। हम बात करें ऑपरेंड की तो एक डेटा होता है जो मेमोरी लोकेशन, रजिस्टर या कोई भी न्यूमेरिकल फॉर्म में हो सकता है। ये बात हमें हमेशा याद रखनी है, तभी हम Addressing Modes समझ पाएंगे। और आने वाले जो टाइम है उसमें मैं आपको अभी इंस्ट्रक्शन सेट्स के बारे में बताऊंगी। इंस्ट्रक्शन सेट भी आप तभी समझ पाएंगे जब आपको ऑपकोड और ऑपरेंड के बारे में आइडिया होगा। अब मैं इसको एक एग्जाम्पल से और अच्छे तरीके से आपको समझा देती हूँ। जैसे कि एग्जाम्पल है हमारे पास मूव ए, बी। तो यहाँ है कि here instruction move is an op code. यहाँ पर मूव जो है ऑप कोड है। आपको कैसे पता चला इस इंस्ट्रक्शन को देखकर कि मूव हमारा ऑप कोड है? क्योंकि मैंने अभी आपको बताया है कि ऑप कोड हमेशा इंस्ट्रक्शंस के लेफ्ट हैंड साइड में होता है और आप देख सकते हैं कि लेफ्ट में तो मूव है, तो ये क्या हो गया हमारा एक ऑप कोड हो गया। और राइट में क्या है ए एंड बी, तो ये क्या हो गए हमारे ऑपरेंड्स।
अब आप देख सकते हैं यहाँ पर टू ऑपरेंड्स हैं, ए एंड बी। तो इंस्ट्रक्शन में फर्स्ट ऑपरेंड डेस्टिनेशन ऑपरेंड होता है और सेकंड ऑपरेंड सोर्स ऑपरेंड होता है। यानी कि मेरे पास जो यहाँ पर टू ऑपरेंड्स थे ए एंड बी, इनमें से ए मेरा डेस्टिनेशन ऑपरेंड हो गया और बी मेरा हो गया सोर्स ऑपरेंड। ओके फ्रेंड्स, तो चलिए अब हम आगे बढ़ते हैं इसी के साथ। Addressing modes ऑफ 8051, यहाँ से मैं एक्सप्लेन करूँगी आपको Addressing Modes. Addressing modes क्या होता है पहले इसके बारे में थोड़ा सा जान लेते हैं। Addressing Modes ये डिफाइन करते हैं कि हम कैसे डिफरेंट तरीके से माइक्रो कंट्रोलर को इनपुट प्रोवाइड्स करा सकते हैं। ठीक है, माइक्रो कंट्रोलर को किस प्रकार हम इनपुट प्रोवाइड कराते हैं ये हमें कैसे पता चलता है, हम Addressing Mode से ये डिफाइन करते हैं। फिर हमारे वेरियस टाइप के Addressing Modes होते हैं, register addressing mode, direct addressing mode, indirect addressing mode, immediate addressing modes and indexed addressing modes. तो हम स्टार्ट करते हैं अपना पहला Addressing Mode से, रजिस्टर Addressing Modes. इसमें ऑपरेंड एक स्पेसिफिक रजिस्टर में स्टोर होता है 805 microcontroller के, यानी कि 8051 microcontroller के स्पेसिफिक रजिस्टर में स्टोर होता है हमारा ऑपरेंड। रजिस्टर Addressing Mode, देखिए कितनी इजी डेफिनेशन है इसकी, नाम से पता चल रहा है रजिस्टर Addressing Mode, यानी कि ऑपरेंड कहाँ स्टोर होगा, रजिस्टर में। किसके रजिस्टर में, माइक्रो कंट्रोलर के रजिस्टर में। ठीक है, रजिस्टर Addressing Mode के लिए रजिस्टर परमिट किए गए हैं ए और R7 से R0 register, जो हर रजिस्टर बैंक में उपलब्ध हैं। देखिए फिर कौन कौन से रजिस्टर में स्टोर हो सकता है हमारा जो ऑपरेंड है वो स्टोर हो सकता है ए, यानी कि ए रजिस्टर अभी पढ़ा था हमने एक्यूमुलेटर रजिस्टर में, और फिर R7 और R0 registers. R7 और R0 register कहाँ से आए, मैंने अपनी पिछली क्लास में आपको एक क्वेश्चन पढ़ाया था मेमोरी ऑर्गेनाइजेशन का, तो वहाँ पर मैंने आपको बताया था कि मेमोरी ऑर्गेनाइजेशन जो में एक हमारा 32 वर्किंग रजिस्टर्स थे 32 वर्किंग रजिस्टर्स, उसमें पार्ट डिवाइड किए गए थे 4 बैंक्स, बैंक 0 1 2 3। उन बैंक्स को, ईच बैंक्स को क्या किया गया था, 8 8 रजिस्टर्स थे उसके पास, तो वही रजिस्टर हैं ये जो हमारे R7 और R0 हैं उन बैंक्स में। इसमें ये लिखा हुआ भी है हर रजिस्टर बैंक में उपलब्ध है। ठीक है, R7 से R0 वही 8 रजिस्टर हैं ये। फिर हम इसके एग्जाम्पल देखते हैं। इसका एग्जाम्पल है मूव A, B। देखिए जो एग्जाम्पल है उसका एक्सप्लेनेशन मैंने यहाँ दिया है, आप प्लीज़ एग्जाम में स्किप मत कीजिएगा, वरना एग्जाम्पल तो आपने लिख दिया लेकिन उसका मतलब क्या है ये कैसे पता चलेगा एग्जामिनर को, फिर वो आपको एक नंबर नहीं देगा, आधा ही नंबर देगा वहाँ पर। ठीक, तो आपका नंबर तो कम होने के बहुत चांसेस हैं और कभी कभी तो नंबर मिलते ही नहीं हैं क्योंकि आपने एक्सप्लेन ही नहीं किया। कोई चीज़ आप एग्जाम्पल से समझाएंगे तो ज़्यादा अच्छे से समझ में आती है ना, इसलिए मैंने एग्जाम्पल के साथ जो एक्सप्लेनेशन दिया है आप भी उसे ज़रूर लिख के आएँ।
Move A comma B का क्या मतलब है, चलिए समझते हैं। यह इंस्ट्रक्शन बताता है कि बी रजिस्टर में जो डेटा है उसे कॉपी कर दो ए में, यानी कि बी रजिस्टर क्या है, सोर्स है ना, हमारा सोर्स है, तो उसमें जो भी डेटा है वो ए यानी कि एक्यूमुलेटर में कॉपी कर दो, ये इसका मतलब है। फिर हम बात करते हैं नेक्स्ट की डायरेक्ट Addressing Mode. जिस मेमोरी लोकेशन में या जिस रजिस्टर में ऑपरेंड स्टोर होता है उसका डायरेक्ट एड्रेस इंस्ट्रक्शन में स्पेसिफाई होता है, जहां से हम ऑपरेंड को फैच करके यूज़ कर सकते हैं। इसके लिए 8051 microcontroller के इंटरनल रैम और स्पेशल फंक्शन रजिस्टर्स यूज़ किए जाते हैं, जिसका एड्रेस स्पेसिफाई होता है इंस्ट्रक्शन में। मतलब क्या है इसका, चलिए अब मतलब समझते हैं। ये कह रहे हैं कि जिस मेमोरी लोकेशन में या जिस रजिस्टर में ऑपरेंड स्टोर होता है, अब देखिए रजिस्टर होता है उसमें क्या स्टोर होगा, ऑपरेंड। ऑपरेंड क्या होता है, डेटा ही तो होता है, यानी कि जिस रजिस्टर में डेटा स्टोर होता है उसका डायरेक्ट एड्रेस इंस्ट्रक्शन में स्पेसिफाई होता है। डायरेक्ट Addressing Mode है तो क्या हो गया, रजिस्टर का डायरेक्ट एड्रेस कहाँ स्पेसिफाई होता है, इंस्ट्रक्शन में। ओके, अब जहाँ से हम ऑपरेंड को फैच करके यूज़ कर सकते हैं, इसके लिए 8051 microcontroller के इंटरनल रैम और SFRs use किए जाते हैं। जैसे कि हमने रजिस्टर Addressing Mode में क्या क्या ऐसे रजिस्टर यूज़ किए थे, एक्यूमुलेटर और R7 से R0, ठीक उसी प्रकार डायरेक्ट Addressing Mode के लिए इंटरनल रैम और स्पेशल फंक्शन रजिस्टर्स का यूज़ किया जाता है। अब हम इसका एग्जाम्पल देख लेते हैं। तो इसका एग्जाम्पल है मूव A, 30H। यह इंस्ट्रक्शन microcontroller को यह बताता है कि 30H memory location में जो कंटेंट है वो मूव करो एक्यूमुलेटर में। समझ गए, 30H memory location में जो भी कंटेंट है उसको मूव करना है एक्यूमुलेटर में। ये है डायरेक्ट Addressing Mode का एग्जाम्पल। फिर हम बात करते हैं इमीडिएट Addressing Mode की। देखिए इसके नाम से पता चल रहा है, इसमें डायरेक्ट इमीडिएट डेटा या ऑपरेंड स्पेसिफाई होता है। डायरेक्ट होता है इमीडिएट डेटा या फिर ऑपरेंड। ऑपरेंड और डेटा एक ही बात होती है, ठीक है, इंस्ट्रक्शन में, ठीक। या फिर हम दूसरे शब्दों में कहें तो इमीडिएट Addressing Mode में डायरेक्टली हम इंस्ट्रक्शन में डेटा को स्पेसिफाई कर देते हैं। क्या करते हैं हम, डायरेक्टली हमने क्या किया, डेटा को इंस्ट्रक्शन में स्पेसिफाई कर दिया और डेटा हैश साइन से रिप्रेजेंट करते हैं। अगर आप किसी भी एग्जाम्पल में हैश लगा हुआ देख लें तो समझ जाना है कि ये तो इमीडिएट Addressing Mode है, ठीक। डेटा से पहले हैश का साइन का यूज़ करते हैं। हम इसका एक एग्जाम्पल देख लेते हैं। इसका एग्जाम्पल है मूव A, #05H।
यहाँ पर जो हमारा हैश है ना, वो ये बताता है कि 05 जो है वो कोई मेमोरी लोकेशन नहीं है, वो क्या है, एक इमीडिएट डेटा है। अगर मैं ऊपर वाले एग्जाम्पल की बात करूँ तो यहाँ पर भी तो 30H है, लेकिन यहाँ क्या है, हैश 50H। तो अंतर यहीं से पता चल रहा है कि ये कोई मेमोरी लोकेशन नहीं है और ये 30H memory location पर है, यानी कि इस मेमोरी लोकेशन पर है स्टोर डेटा, और ये कोई मेमोरी लोकेशन ना होकर खुद ही एक क्या है, डेटा है। तो क्या पता चला हमें कि ये जो है एक इमीडिएट डेटा है। तो ये है इंस्ट्रक्शन माइक्रो कंट्रोलर को बताता है कि 05H immediate data को एक्यूमुलेटर में मूव करो। फिर आता है हमारा नेक्स्ट Addressing Mode जो है इनडायरेक्ट Addressing Mode. इसमें जो एड्रेस है मेमोरी लोकेशन का, जहां डेटा स्टोर है उस एड्रेस को मेमोरी लोकेशन के इनडायरेक्टली प्रोवाइड करते हैं। तो इस Addressing Mode में क्या होता है, जो एड्रेस होता है हमारे मेमोरी लोकेशन का जहाँ पर डेटा स्टोर होता है, यानी कि जहाँ डेटा स्टोर है उसका मेमोरी लोकेशन, उस एड्रेस को मेमोरी लोकेशन के इनडायरेक्टली प्रोवाइड कराते हैं। इसको हम @ साइन से इंडिकेट करते हैं। @ साइन को इंडिकेट करता है इस कि इस रजिस्टर में जो भी एड्रेस है वो एक पर्टिकुलर मेमोरी लोकेशन का एड्रेस है जहाँ पर डेटा स्टोर है। अब इसका एग्जांपल की बात करते हैं तो इसका एग्जांपल है move A, @R0। यह इंस्ट्रक्शन माइक्रो कंट्रोलर को बताता है कि R0 register में जिस मेमोरी लोकेशन का एड्रेस स्टोर है उस मेमोरी लोकेशन के डेटा को कॉपी करो एक्यूमुलेटर में, ठीक है। फिर हम नेक्स्ट की बात करते हैं तो वो हमारा आता है indexed addressing mode. Addressing mode का यूज़ तब करते हैं जब हमें एक्सेस करना होता है डेटा को एक्सटर्नल मेमोरी से। डेटा को एक्सटर्नल मेमोरी से एक्सेस करने के लिए यूज़ करते हैं हम इंडेक्स्ड Addressing Mode का। इसका एग्जाम्पल है move A, @A plus DPTR। इस इंस्ट्रक्शन में C बता रहा है कोड मेमोरी को जहाँ से डेटा को एक्सेस करना है। @A plus DPTR बता रहा है कि एक्यूमुलेटर रजिस्टर में जो भी डेटा है उसको ऐड करो किसके साथ, DPTR के साथ, DPTR के डेटा के साथ, और जो उसका रिजल्ट आएगा वो एड्रेस होगा उस मेमोरी लोकेशन का जहाँ पर डेटा स्टोर है। फिर से समझते हैं थोड़ा, मतलब इसका एग्जाम्पल थोड़ा कॉम्प्लिकेटेड है इसलिए हम इसको फिर से समझेंगे। इस इंस्ट्रक्शन में C क्या बता रहा है, कोड मेमोरी को, ठीक, जहाँ से डेटा को एक्सेस करना है, यानी कि ये जो C है यहाँ से हमें डेटा को एक्सेस करना है। @A plus DPTR बता रहा है कि एक्यूमुलेटर रजिस्टर के जो भी डेटा है, ये है एक्यूमुलेटर, ये है हमारा एक्यूमुलेटर रजिस्टर, इसका जो भी डेटा है उसको ऐड करो किसके साथ, DPTR के डेटा के साथ, DPTR के डेटा के साथ। देखिए सोर्स हमारा ये क्या हो गया, कोड हो गया, ठीक। और एक्यूमुलेटर का जो भी हमारा डेटा है उसको, ये देखिए एक्यूमुलेटर का डेटा, इसको ऐड करो DPTR के डेटा के साथ। जो रिजल्ट आएगा वो एड्रेस होगा उस मेमोरी लोकेशन का जहाँ पर डेटा स्टोर है, और हम डेटा को कॉपी करके एक्यूमुलेटर रजिस्टर में, ठीक है, डेटा को कॉपी कर दो फिर एक्यूमुलेटर रजिस्टर में। एक बार फिर से इसको समझते हैं। यहाँ पर सी क्या बता रहा है, कोड मेमोरी को बता रहा है, और क्या है जहाँ पर हमारा डेटा को हमें एक्सेस करना है। फिर ये क्या बता रहा है, ये बता रहा है एक्यूमुलेटर रजिस्टर के जो भी डेटा है उसको ऐड कर दो DPTR के डेटा के साथ, जो रिज़ल्ट आएगा उसको कॉपी कर दो जाके एक्यूमुलेटर में। ये हुआ इसका मतलब। सो फ्रेंड्स, आज हमारी क्लास यहीं पर एंड होती है। आपको ये क्लास कैसी लगी उसको कमेंट में ज़रूर बताएं, और मिलते हैं अब आपसे अगली क्लास में। तब तक के लिए thank you and bye bye.